IAS Interview में पूछे गए दस ऐसे सवाल जिसे आपको जानना ही चाहिए। नंबर फर्स्ट, ऐसा कौन सा देश है जहां मात्र सत्ताईस लोग रहते हैं? इस जवाब को देने के लिए दोस्तों आपके पास सिर्फ दस सेकेंड है। तो इसका जवाब है दोस्तों, इंग्लैंड के सफोल समुद्री तट से करीब 10 से 12 किलोमीटर दूर स्थित सीलैंड एक ऐसा देश है जहां की जनसंख्या मात्र सत्ताईस है। इस देश का क्षेत्रफल एक टेनिस कोर्ट के बराबर है। नंबर सेकेंड, अगर आँख को मुंह, मुंह को नाक, नाक को कान और कान को जीभ कहा जाता तो फिर आप किससे सुनते? इस जवाब को देने के लिए दोस्तों आपके पास दस सेकेंड है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों जीभ से। नंबर तीसरा, वह कौन है जो अपना सारा काम हाथों की बजाय नाक से करता है? इस जवाब को देने के लिए दोस्तों आपके पास दस सेकेंड है। इसका सही जवाब है दोस्तों हाथी। नंबर चौथा, सुई के ऊपर सुई है और जितने बजे हैं उसमें उतने ही मिनट बाकी है। बताओ घड़ी में क्या समय हुआ है? आपके पास इस जवाब को देने के लिए दोस्तों दस सेकेंड है। इसका जवाब है दोस्तों घड़ी में नौ बजकर पचास मिनट टाइम हुआ है, जिससे दस बजने में दस मिनट बाकी है। नंबर पाँचवा, आपके शहर में कितनी ट्रैफिक लाइट्स है? इस जवाब को देने के लिए दोस्तों आपके पास दस सेकेंड है।
इसका सही जवाब है दोस्तों, इस सवाल को सुनने वाले अधिकतर लोग अपने शहर के ट्रैफिक सिग्नल गिनने लगते हैं, जबकि यहाँ ट्रैफिक लाइट के बारे में पूछा गया है, जो कहीं पर भी सिर्फ तीन की तरह ही होती है, red, green, yellow. Number six, आठ को आठ बार लिखने से उत्तर एक हज़ार आएगा, बताओ कैसे? आपके पास दोस्तों इस जवाब को देने के लिए सिर्फ दस सेकेंड है। इसका सही जवाब है दोस्तों triple eight plus double eight plus eight plus eight plus eight बराबर एक हज़ार। नंबर सातवां, एक घड़ी लगातार तेज हो रही है। यह रविवार सुबह आठ बजे पाँच मिनट पीछे थी और मंगलवार सुबह आठ बजे सात मिनट आगे थी, तो बताओ इस घड़ी ने सही समय कब दिखाया होगा? आपके पास दोस्तों इस जवाब को देने के लिए दस सेकंड है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों मंगलवार सुबह चार बजे। नंबर आठवां, यदि वास्तविक समय बारह बज के तीस मिनट हो रहा है तो ऐसी स्थिति में प्रतिबिंब का क्या समय होगा? आपको दोस्तों इस जवाब को देने के लिए दोस्तों आपके पास सिर्फ दस सेकेंड है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ग्यारह बज के तीस मिनट। आपका नौवां सवाल है दोस्तों, ऐसा कौन सा सवाल है जिसका जवाब हमेशा बदलता रहता है? आपके पास दोस्तों इस जवाब को देने के लिए सिर्फ दस सेकेंड है। तो इसका जवाब है दोस्तों टाइम क्या हुआ। नंबर दसवां, ऐसी कौन सी चीज़ है जिसकी कोई परछाई नहीं होती? और इस सवाल का जवाब दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना।